हालो एव्रीवान वेल्कम बैक टो माई चानल कैसे हैं आप सभी उमीद कर रहे हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे सिहत मंद होंगे खुशाल होंगे और अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे हम सब भी मज़े में हैं और आज है संडे तो हैपी संडे टू आल अ बट यह व्लॉग ठोड़ा पूराना है सुबह में बच्चों का टिफिन में आने के लिए रात में मैंने ना मशीन लोड कर दी थी यह एक ठोड़ा नया रूटीन डाला है मैंने अपनी लाइफ में बस सुबह उटते में से चालू कर देती हूं जो कपड़े वगरह रहते ह तो मेरा काम बहुत असान हो जाता है जब तक मैं सुभह में किचन में लगी रहती हूं तो मेरे कपड़े दूल करके त्यार हो जाते हैं तो मैं आटा लगा रही हूँ और आटा में मेरे स्टान मिकसर में लगाती हूँ इसके बारे में बहुत सारे दोस्त पूछते हैं तो ब्रैंड तो आपको सामने दिखी रहा है बट क्वालिटी रिव्यू की बात करूँ तो यह मुझे पसंद आ रहा है अभी तक इससे मुझे कोई शिकायत नहीं है और मेरा काम काफे ज़्यादा असान हो गया इसमें तीन अटाचमेंट आते हैं सबसे ज़्यादा और मेरा यह जो नीडिंग हुक है यही यूज होता है इसमें आटा कुछ ही मिंटों में लग जाता है और आपका बहुत सारा टाइम बच जाता है तो अगर आप कॉंटम्टेट कर रही हूँ इसको खरीदना तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आज टिफन बिल्कुल सिंपल सा बना रही हूँ मैं यह देखें वहाँ पर मैंने कुछ एक चीज़े बूनी ही थी यहां आटा तब तक तयार भी हो चुका है इसको मैं रेस्टिंग टाइम दे दूँगी थोड़ा तब तक जो टिफन में जाएगी आज सबजी वो है पनीर बुर्जी यह खुशी की फर्माईश थी लास्ट नाइट मैंने पूछा था कि टिफन में यह यह मैं से क्या बनाओ मैं ऑप्शन दे र जालती हैं तो यह एकदम सौफ्ट एंधल की सी ग्रेवी वाली बने टिफन में वह थोड़ा रिस्की हो जाएगा लीक हो सकती यह एकदम ड्राय बुर्जी बनाई है पर यह अनुग के लिए ब्रेक्फ़स भी बना दिया था तो तीनों लोग साथ में ब्रेक्फ़स करते है और यहां पर सानु खुशी का डबा मैं पैक कर रही हूँ पराथा आज मैंने एक एक ही रखा है क्योंकि आकर वो लोग शिकायत कर रहे थी कि आप जादा मत रखा करें तो थोड़ा थोड़ा सबजी पराथा फूट रख दिया है अब इन लोग को शानु को तो एक ही मिलता है उसमें फिर बच्चे इतना नहीं खा पाते और यह टिफिन बहुत अच्छे निकले और लखी लिए ही टूटे नहीं है वैसे तो सभी टिफिन इवेंचली खराब ही हो जाते हैं बट यह अच्छा है सानु कुशी को भी अच्छा लग रहा है कन्वीनियन्ट है यह और सुबह में एस यूजवल हस्बन बच्चे लोग को छोड़कर आ रहे हैं और दोपहर में मैं जा रही हूं शानु को लाने खुशी तो आज आएगी स्कूल बस से ही बट शानु को अभी आजकर लाना पड़ता है शानु रूम ठीक करो मैं लान्च बनाती हूं खुशी भी आने वाली है कर ले बेटा कर ले और सुबह जो पनीर बुर्जी बनाया था वो थोड़ा बचा था क्योंकि हजबना श्टिफन नहीं लेके गए थे तो वो थोड़ा बचा हुआ है और लेफ्ट और भी एक दो सबजियां वगरा रखी वी हैं तो मैं बस अभी रोटियां कर रही हूं हम तीनों के लिए फटा फट से फुलके कर लोगी और तोड़ा रायता सालेड और जो एक दो तीन सबजियां जो रखी वी हैं उन सब के साथ अभी लांच हो जाएगा अभी थोड़ी देर पहले मैं आप सभी लोग के कॉमेंट्स पढ़ रही थी रिप्लाई भी कर रही थी और मैं है ना दिल से थांक्यू यार कितना आप लोग प्यार देते हो ब्लेसिंग्स देते हो सच्वान यह बहुत अच्छा लगता है कभी-कभी ऐसा होता है कि काम करक होता है तब ही में कॉमेंट कर ड empez ale 170 अभी एल सबी एला बहुत सरे प्यारे दोस्ते है हमारी छोटी सी YouTube family में I'm so thankful to all of you लेकिन आज का जो गया है ना विडियो इसमें मैंने नोटिस किया कि बहुत लोग एक ही चीज़ पूछ रहे हैं कि शानू ने कौन सा स्ट्रीम लिया है तो मैंने ना विडियो में अच्छिली लिख दिया मैं आपको एक सेकिन दिखाती हो तो मैंने विडियो म कि कौन सी स्ट्रीम लिया है तो फिंगर गिस नहीं जाएगा आपका कितने लोग ने पूछा है कौन सा स्ट्रीम लिया है तो आपने लिखा बताया है लास्ट व्लॉग में इसे अच्छा लिख देते साइंस कॉमर्स आर्ट तो वह एजी रहता तो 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 देखेंग इस की नहीं आपने मेरे लास्ट व्लॉग में कॉमें तो आपने अगर मेरे कॉमेट किया था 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 तो ओनसली बताना ना cabeça स्न मिलो में य grain ने लिखा दिया ने जो विधियो है नहीं की आप Universum में कर गना कर्के देखते हो तो फिर बीच में कहां बूला वोंम में मिस हो जाता है तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग मैं क्या हर कोई क्रियेटर एक एक सीन एडिट करने में रिकॉर्ड करने में टाइम जाता है एफर्ट जाता है तो इस पर इफ वी एक्सपेक्ट कि आप उसको पूरा देख लो तो यह कुछ ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है और बहुत स नहीं हालिया एक तो आपका नाम बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही प्यारा है मेरी बहन आपके कॉमेंट को मैंने विल्कुल भी अदरवाइज नहीं लिया सिर्फ एक यह कि आपकी फिंगर गिस नहीं जाता है आपको बताओ हर रोज इतना एडिट करती हूं मैं मेरी कोई इसी भी फिंगर थोड़ी सी भी नहीं घिसी है तो फिंगर तो नहीं घिस जाती है लेकिन थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा मुझे यह तरीका आपका पर बात आपकी ठीक है मैं लिख सकती थी मैंने इससे पिछली वीडियो में सबको लिख के बताया है PCM थोड़ा सा बस म तो वो दोनों स्कूल गई थी अभी मैं आगे बताती हूँ इस पे भी एक वमेट आया कि युनिफॉर्म नहीं है क्या स्कूल में क्योंकि खुशी नहीं पहना वा था तो खुशी नहीं पहना था तो तो उसका फ्री दे था काइंड ओफ पाटी थी उनके स्कूल में पाटी तो वही दिन था उस दिन इसलिए वो घर के कपड़े पहन के चली गए थी उसके पास 24 थी कि वो किसी हीरो या हीरोईन की तरह ड्रेस अप होके भी जाए लेकिन वो सिंपल चली गए थी जातर बच्चे सिंपल ही आये थे जिस्ट हाड गुड टाइम देर आसच कोई इवंट बगरा नहीं था तो इसलिए कुछ ने ड्रेस नहीं पहनी थी उसके बाद से आर व्लॉग में वह आपको ड्रेस में ही दिखेगी इसी तरह के कुछ दिन होते हैं तो उस पर बच्चे फ्री होते हैं घर के ड्रेस पहनने के लिए स्कूल से ही ऐसा मैसे जाता है और रही आप इसे कह सकते हो पर वजह से फॉर्मल मतब फॉमालिटी इस क्या ही मैं आपको बोलूँ ऐसा नहीं है कि इसका वापस admission हुआ है जो बच्चे continue करते हैं उनका हर साल बार-बार admission नहीं होता लेकिन आने वाले साल में क्या-क्या होगा क्या-क्या डिफिन रहेगा तो सब के कार में teachers brief देते हैं यह बताया जाता है कि आपकी यह नहीं class teacher होंगी आपके subject teacher यह होंगे और शानुका तो काफी major transition हो रहा है अब वो like normal जैसे students होता है वैसे नहीं वो stream वाली student हो गी है तो उसको day one पे जाना जरूरी था school से काफी सारी information उसको दी गई थी जो उसके लिए as student और हमारे लिए as parents काफी crucial थी तो इसलिए वो day one पे school गई थी day two पे वो कहां गई थी वो अपने coaching जारी अब regularly तो उनके यहां पर ऐसा है कि like अपने बच्चे का सभी को पता होता है ना मतलब हर school का तो उनके schools ने जिन जिन बच्चों को आगे admission कहें इसको या promote कह सकते हूं से admission हो चुका है नई class में तो class में as such अभी उस तरह की पढ़ाई नहीं हो रही है लेकिन उस सब के basis पे जो day one पे उनके school में हुआ है उनकी coaching शुरू हो गई है यहां पर मुझे एक friend का comment याद आ रहा है तो वो बोल रहे थे कि यह जो coaching वगेरा है उसी बारे में बता रहे थे कि बाइजू का क्या हाल हुआ है तो बात आपकी ठीक है या लेकिन अभी बच्चे ऐसे ही कर रहे है और मैं अभी बोल्ड ली बोलू तो school भी इस चीज को support कर रहे है तो आप अकेले अलग नहीं रह सकते फिर बहुत pressure आ जाता है और मैं पूरी कोशिश करते हूं आपके सवाल जो पकॉड़ा मिक्स है इसको आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हो तो उसके बाद मुझे बहुत सारे दोस्तों के उस बारे में कॉमेंट आ रहे थे तो मैंने बोला था जब में नेक्स टाइम बनाऊंगी तो आपके साथ रेसेपी शेयर करूंगी तो कल मैंने खास इसलिए का मिक्स बना कर के आपको दिखाया पूरा मेजरमेंट से बताया है कि इतने चमच आप बेसन ले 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 और इतने चमच फिर आप काउन फ्राइर ले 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 बाकि मसाले तो आप अपने हिसाब से उपर नीचे कर सकते हो और पिछले वाला लाल था क्योंकि मैंने पाउडर रेड़ फूड कलर डाला था तो गिव डाट यह थोड़ा सा मार्किट वाला लुक लेकिन मुझे खुदी उसका कलर नहीं अच्छा लागा तो इस बार मैंने उसमें कलर नहीं डाला बट मैंने बताया था आपको कि आगर आपको वह वाला कलर चाहिए तो आप इसमें रेड उसे आपको भी कोई डाउट उसमें नहीं रहेगा और यह मेरे लिए भी अच्छा है और आप पूरा देखेंगे तो फिर आपको कोई सवाल भी नहीं रहेगा झार पाट ऊटी कोसिता ऀा मेरे पूरा आपको कोई से उसमें रवद् दोनों बच्चे मतब सानवी खुशी शानू आ जाती है कोचिंग से और खुशी आ जाती है स्कूल से उसके बाद खुशी को फिर जाना होता है उसके ट्यूशन क्लास के लिए और इसके बाद फिर दोनों आके नाप ले लेते हैं लंच बंच कर लेते हैं उससे पहले हम लोग और फिर जब वो लोग सोकर जागती है, तो I make sure कि उनको थोड़ा बहुत खिला दूम है, जैसे एक सैन्विच हो गया, थोड़ा सा कुछ खा लेंगी वो लोग, तो फिर पढ़ने में अच्छा दिमाग लगता है, और फिर डिनर बनाने में वक्त लगेगा, तो वो शाम की चो में एक्ज अलाओड नहीं है, तो यह मैं टिफिन में तो नहीं देती, पर घर में बना रही हूं, तो आप बना लीजेगा, आपको अच्छे लेगेगी, तो मैंने एक ओमलेट जैसा बना ले, सिंपल पेपर एंड सॉल्ट के साथ, एक रोटी जैसी बना ली थी, आपके पा सलामे वगेरा बच्चे खा लेते हैं, आपके तो भी डाल सकते हैं, चीज अड़ कर दें और फिर इसे लॉक करके दोनों तरफ से सेख लीजेए, और लुक अट इस, यह कितना अच्छा बना है, मेरा जो पान है, जिसमें मैंने यह बनाया, वो थोड़ा सा छोटा है, तो य यह थोड़ा सा अच्छी तरह रोल बनेगा, लंबा बनेगा, अच्छी तरह से रोल हो जाएगा, पर मैंने यह इस चोटे से पैन में यह सोच के बना दिया था, कि जो एगे वो पूरा गोल गोल हो जाएगा, अच्छी तरह से, तो फिर अच्छा, मतलब गोल गोल बन जाए यह थोड़ा सा छोटा रहा तो बर इस ओके टेस्ट इसका बहुत ही लाजवाब था और यह दोनों खा लेंगे फिर मेरे पास स्वड़ा टाइम था वे शाम का काम करने से पहले तो अभी क्या है जब बच्चे लोग स्कूल जाते हैं तो कई सारी चीजे आपको अलग से भी ब इसके लिए मेरे पास जो जो चीजे अवैलेबल हैं जो जो मेरे बच्चे खालेंगे वह सब सोच करके मैंने यह इंग्रीडिन्स रखे हैं आप इसमें से कई सारे आइटम्स रप्लेस कर सकते हो आपकी चॉइस एन अवैलेबल्टी के हिसाब से वह मैं आपको बता दूंग आप अपनी चॉइस के नट्स ले सकते हो ग्रेंज भी मैं आपको बता दूंगी चॉकलेट डाल रही हूं इसमें सो दाट बच्चों को जादा अच्छा लगे तो डाक एंड मिल्क दोनों ही चॉकलेट अवैलेबल थी मेरे पास बट मैं मिल्क डाल रही हूं क्योंकि यह श इसमें नट्स में लिए बादाम इसको भी रोस्ट कर लिया है थोड़े से काजू ले लूंगी इनको भी मैं भूल लूंगी किसी बी चीज में आपको अलग से घी आड़ करने की ज़रूरत नहीं सब्सक्राइब करना है थोड़े से बादाम भून गे तो पिस्ते भी डाल आप वेरियस सीड्स भी आड़ कर सकते हो तो पाउडर ही रखा हुआ था आपको पसंद आते हो तो जो भी आपको अच्छे लगे वह आप डाल सकते हो नट्स और बीजोब जैसे वालनेट डाल सकते हो तो मैंने वालनेट नहीं डाली फिर यहां पे thoरा सा मैंने गील और गुणद्ध और धाड़ करदिया बिल्कुल एक चम्मत से भी कम चाहिक uwagę यह थोड़े से जवार पफ हैं यह भी मैंने आड कर दिये हैं आप इसके अंदर और भी सारी चीज़ें जो आपको पसंद आए जिसमें मखाना वगेरा भी डाल सकते हो बर्ट मैं नहीं डाल रही हूं है मेरे पास मखाने पर वह हैं सौगी हो जाएंगे इसलिए मैंने वह नह अंदर मैंने थोड़ा नमक भी आड कर दिया था और यह सारी चीज़े मिला करके इसे कोट कर दीजेगा आप चाहें तो रोस्ट के हुए टोस्ट के हुए ओट्स भी मिला सकते हो तो जो भी चीज़े आपको पसंद आती हैं आपको लगता है कि आपको यह खाने में अच्छ बके सच यह तो अगर इसी आपकि अच्छा हो जाएगा मेपल सिर्फ था वह भी फ्लेवर होता है तो मैंने रद Christians अट किये हैं आप अगर मेपल सिर्फ नहीं एड कर रहे हो तो आप गुड़ में थोड़ा सा वैशंस ऑनिले उसक्व ज़रूरा है क्योंकि मोला है यह है जर अच्छा फ्रेग्रेंस उसमें भी होता है तो वनिला एसेंस ये एक्स्ट्राक्ट गुर में मिलाएगा in case आपको लगता है कि ये डालने से आपको अच्छा लगेगा मैंने नहीं मिलाया है, वही रीजन है, मेपल सिरफ में भी एक अच्छा फ्लेवर होता है, और कॉन फ्लेक्स में भी, तो फिर वो ओवर पावरिंग हो जाएगा, फ्रेग्रेंस तो खाने में मजा नहीं आता है, इसलिए मैंने नहीं आड़ किया, सारी चीज अच्छी तरह से म हो जाता है, तो उसी तरह से हर चीज पर चिपकना चाहिए, गुड बिल्कुल भी आपका पानी वाला नहीं रहना चाहिए, वरना सारी चीज उसमें सौगी हो जाएगी, इसके शेल्फ लाइफ भी रिड्यूस हो जाएगी, तो गुड को बिल्कुल कम पानी के साथ हैं, और ग्रनोला जैसे ही ठंडा हो जाएगा, इसके इंदर चॉक्रेट मिलाईएगा, यह उप्शनल है, वही बात है, जो जो आपको खाने में अच्छा लेगा, जिसकी वजह से आपके बच्चे यह अच्छी तरह से खा लें, वो सारी चीज़े आप इसमें मिला सकते हो, मैंने जो भी चीज़े मिलाई हैं, वो सभी सब लोग खा लेते हैं, बस एक किश्मे शानु को ज़रा कम पसंद है, बाकी हर चीज उसे अच्छी लेगी और यह बहुत टेस्टी बना था, आप यह बना करके डब्बे में डाल करके रख दीजिए, यह कई हफते आपको थोड़ा सा ऐसे ही चबाने के लिए भी डब्बे में आप दे सकते हो, बना लीजेगा आपको यह अच्छा लगेगा, थोड़ा हेल्दी भी है, और थोड़ा सा हेल्प हो जाएगी आने वाले हफते में ऐसी चीजों के साथ, अगर बहार जा लए आप पर पापा तो में कंप्यूटर की टेक्स्वक में आना, और यह एंच्यादी, पीजिए, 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 और जा के पढ़ाई कर लो, आज तो खुशी बस लाइक मुझे हकर के कड़ेगे, बहात होमवर्क मिल रहा है मम बेटा, अब तुम बच्चे नहीं रहे स्कूल की नजर में, अब तुम बड़े हो गयो, बेर सारी पढ़ाई, हम लोग शानू के और येंटेशन में गये थे, तो बोलो बोलो से इतना होमवक देंगे, इतना होमवक देंगे, कि कंप्लीट नहीं होगा, चलो जाओ बेटा, सम्राजी, सoda का बादी है दो नहीं है और इसान भी खुश जाएगी बड़ खुशी सौरी उसने कहा कि अभी आया ही नहीं है ले ये बुक्स पकड़ ये सारे शानू के हैं उसने बुला कि एक देर हफते बाद आप वापस चेक करना कुशी देखके बता शानू शानू देखकर बता ठीक है क्या और ये हैं सारी सब ये शानू कुशी टिफन और बाटल जगह पर रखो बेटा तमाटर बहुत सस्ते मिल गए मुझे ट्वेंटी रुपीज किलो बाकी सब ओके ओके हैं तो वहाँ पर भाईया के पास है एक दस किलो का तरबूस था जो वो सब को चिपका रहे था वो अच्छा लेकिन दस किलो पिर बड़ा हो जाता है वो फ्रिज में कैसे आएगा थाइंक यू थैंक यू थैंक यू सो मच अबूस कराने के बोले तेमारी काट देते हूं तमारे लें यूदू इस बूपी अमिलिक्षिस इथा बोस शुगर क्रिस्टल्स जैसे होते ना तो स्वीट होगा बहुत मिता कालो कालो फुम काट से लो अचने में अचने में मामी को फोन कर लो काल आरा था हुआ है तो हम लोग थोड़ देर पहले आए हैं बाहर से, एक्चली सान्वी खुशी की स्टेशनरी लेने जाना था, थोड़ा काम था, अभी तो रोज रोज बुजा भी टीफिन बनाना पड़ता है तो थोड़ा सा फुरुज में सबजी वगरा सब ठीक से रहे तो थोड़ा ज्याद उनके स्कूल से एक वेबसाइट है जिसके साथ उनलों का टायाप है तो वहीं से उनिफॉर्म स्टेशनरी सब कुछ आती है तो खुशी वज लाएक की एक दो है वह आप ला दीजे बाकी तो सेट वहां से आ जाएगा बर शानू का भी वैसा नहीं है शानू बेसिकली एंसी तरफ है ना बहुत ही ज्यादा लवड एंड फेमस ट्रीट फूड है न्यूट्री वह सोया से बनते हैं बड़े वाले सोया से वैसे मिर पास यह मिनी साइज है तो इससे भी कर सकते हैं तो मैं अज न्यूट्री बनाओंगे डिनर में हां तो मैं रख रही हूं इधर चाय ब देखेंगे टीवी में क्योंकि कल है फिर संडे तो कल सुभा जल्दी उठने का कोई सीन नहीं है नहीं है कल सुभा भी खुशी को बिलाया है तो जल्दी जाना पड़ेगा बड़ेवर लेके नेक मूवी देखोंगी और कल रात हम लोग ने देखी थी तेरी बातों में ऐसा उल्जा जिया तो वो काफी वक्से है प्राइम पे पर रेंट पे थी तो मेरा बहुत दिन से मन था कि मैं उसे देखूँ तो जब वो थेटर में थी तब भी मैंने आजबन को बोला था कि चलो चलता है वर जाना हुआ नहीं तब बचलों के एक्जाम और वो सब थे हम तोड जाना है तो जब मुझे पादा चला कि वो आगी है तो फे मैंने देखी लेटली मैंने देखी तेरी बातों में ऐसा ओल जाजी है विच वेरी गूड मूवी आप तोड़ा सा लॉजिक साइड में रखके इस बाउट रोबाट इप यू नो तो थोड़ा सा लॉजिक साइड वन टाइम के हिसाब से और एक मूवी मैंने शुरू की थी अनाटमी ऑफ फॉल तो थोड़ी से देखी थोड़ी से बोरिंग लग रही थी तो चोड़ दी वैसे वह ओसकर विनर उसके उपर लिखा रहा था तो मैं उसे कंप्लीट करूंगी क्योंकि मूवी को अगर ऑसकर मि कि मैंने वन दे शुरू करिया और वन दे मुझे शुरू के वन वन टू एपिसोड में बिल्कुल भी क्लिक नहीं आ रहा था तो मुझे बहुत सारे दोस्तों ने बोला कि आप देखना इस गूड और जैसे स्टोरी आगे प्रसीड होती है तो वैसे वैसे और भी अच्छी ह हो जाती है तो मैंने फिर वन देखी एन एक पूरे 14 एपिसोड मेरे हो चुके हैं I know I'm late in the bandwagon बहुत लोग ने बहुत पहले से देख लिये बट यार मुझे उतना इतना टाइम मिलता है और लास्ट के एपिसोड में तो इतना ही मज़ेदार हो गी थी मुझे स्पेशलास के आप लोगों ने चाह देख रहे क्यों कि I don't want to give you a spoiler लेकिन जभी they you know they express their love they acknowledge their love for each other I love that Paris wala episode it's a nice it's a very nice watch in its genre आपको पसंदे इस तरह का romantic drama types तो आप जहुर से देख लेना और अभी April में काफे सारी अच्छी चीज़े आने वाली हैं देखने के लिए April में फिर बच्चों का चुटी भी आ जाएगी तो हम कॉइट रिलाक्स एक तो मुझे वो देखनी हो दुल जीद्व सांज की है ना चमकीला I'm keeping my eyes on it वो एक मुझे देखना है और एक मैंने हाँ वो भी देखी थी काडवर तो वो भी बहुत अच्छी थी मुझे काफी जादा पसंद आए वो तो वो जाने वाले हैं बाहर अकेले ही उस टाइम पे और आगे बच्चे लोग की जब चुटी आओंगी तो I'm not very sure हम लोग घुमने जाएंगे की नहीं जाएंगे इतनी तो भयानक वाली गर्मी हो जाती है लास्ट यर गर्मियों में हमारा गर्मियों में मतलब वही छुट गुमने जा पाएंगे की नहीं गुमने जा पाएंगे तो उससे अच्छा क्या है एकदम से वह हो जाएगा ना थोड़ा सा फ्रेश हो जाएगा मूड नहीं तो मैं आप लोग जो मुझे सजेस्ट करोगे ना वह सब देखोंगी क्योंकि बहुत सारे दिन मिलने वाले बहुत कम यह मिनी वाले ही में लेकर आती हूं यह सबको ज्यादा अच्छे लगते हैं पता नहीं मुझे ऐसा लगता है यह बहुत अच्छी तरह से फ्लेवर अब्जॉब कर लेते हैं और मेरे हस्बन को ना इसकी बहुत बाइट बाइट आती है उस तरह कम पसंद है तो इ चाय भी नहीं की इंटेंशन थी एक कप भी पूरी नहीं है तो यह मैंने स्ट्रेन कर ली है यहां पर मैं अच्छे तरह से मिक्स कर रही हूं सोया को एक बार और और ढकन लगा कि रख दूंगी तब तक मैं चाय पी कराऊंगे तब तक यह अच्छे तरह से सोख हो जाएगा और इसके लिए प्यास चाहिए मुझे बारी कटे हुए ना पिसे हुए ना मोटे मोटे बारी जो है अच्छे तरह से पिघल जाते हैं ग्रेवी में तो मैं इसको मेरा यह जो इलेक्ट्रिक फूड प्रोसेसर है इलेक्ट्रिक चॉपर इडिस तो इसमें मैं इसको बारी कर लिया है और पैन के अंदर आड कर रही हूं मैं ओई एड करूंगी थोड़ा सा जीरा देन बारी कटे हुए प्यास और इसको अच्छे तरह से बून लेंगे जब तक प्यास ब आप वी बिल्कुल बारीक एकदम एसे प्यॉरी जैसा बना लिना है मुझे तो दाट यह ग्रेवी को अच्छा सपोर्ट करें प्याज अच्छे से भून गए आप देखें कलर अच्छा आ गया तो इसमें मसाले डालेंगे डाल रही हो मैं थोड़ा सा हल्दी का पाउडर लाल मिर्ची का पाउडर धनिया का पाउडर थोड़ा सा ज्यादा करके साथ में इसमें मैं थोड़ा सा गरम मसाला और जीरा का पाउडर यहीं पर आड़ कर रही हूँ थोड़ इसी काली मिर्ची का पाउडर भी मैं यहाँ आड़ करूंगी and then सारी चीज़ अच्छी तरह से बून लेंगे मसाला जब भून जाएगा अच्छी तरह से खुश्बू अच्छी आने लगेगी अड़ करना इसमें थोड़ा सा यह मीठा सोडा यह डाला जाता है इसलिए मैं आड़ कर रहे हूँ यह इसके कलर को एन्हांस करने में हेल्प करेगा यह एक स्ट्रीट फूड है जो थोड़ा सा डाक कलर का होता है तो वही कलर अचीव करने की कोशिश हो रही है अड़ कर दिया मैंने इसके अंदर टमाटर का मिक्स और फिर यह सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके पका लेंगे टमाटर दीरे दीरे भूनते जाएंगे और डाक कलर के होते चले जाएंगे और आप देखें यह कितना अच्छा भून करके तयार हो गया है इसमें है ना वहाँ पर जो स्ट्रीट स्टाल बनता है उसमें पालक के प्योरी भी डलती है तो आपके पालक हो तो उसे प्लांच करके प्योरी कर लीजेगा और मैंने यहाँ पर टमेटो प्योरी आड़ किया है यही पर पालक की प्योरी भी आड़ कीजेगा यह थोड़ा से ज़्यादा डाक कलर का वो लोग बनाते हैं अच्छी तरह जब सब कुछ भून जाएगा मसाले अच्छी तरह पक चुके हैं तो इस वक्त इसके अंदर आड़ कर देंगे इस सोया यह सोया मैंने स्ट्रेंड कर लिया था और अच्छी तरह दो लिया था दो चार बार पर यह मैंने निचोड़ा नहीं है बहुत ज्यादा और इसको अच्छी तरह से डाल करके मसाले में भून ले इसे ना दो चार मिनिट यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से इसकी भूनाई क करनी है फिर अड़ कर दीजेगा इसके दर सॉल्ट स्वाद के हिसाब से और फिर से भुनाई करें तो तो थोड़े से पालक का प्योरी आड़ कर देना तेमाटर के साथ ही और फिर भुनाई करें और लास्ट में आड़ करेंगे इसके अंदर तोड़ा सा चाय पत्ती का पानी इसको पकाने के लिए छोड़ेंगे, यह थोड़ा सा थिक थिक सी ही रहती है, बिल्कुल गाड़ी ग्रेवी वाला, एकदम सुखा नहीं होता, गाड़ी ग्रेवी वाला होता है, तो जब तक वो consistency मिल जाए, इसको पकाना है, आड़ कर रहे हूं में इसमें थोड़ी सी fresh मलाई यह फ्रेश क्रीम, इससे इसको अच्छा क्रीमी एफेक्ट आएगा, मैंने आड़ की तो मिझे थोड़ी कम लग रही थी, तो मैंने थोड़ी सी और आड़ कर दी है, यहां शानो को मैंने बोल में सारी चीज़ें मिक्स करके दे दी है, वो सब चीज़ों को उसका बाटर बन अच्छली, और मैं धनिया काट रही हूँ क्योंकि मेरे को यह जो बाटर यह बना रही है, इसमें भी धनिया इसको फ्रेश काट करके देना है, और मैं बनाने वाले बहुत अच्छा बटर मिल्क, यह थोड़ा साउट इन स्टायल का बटर मिल्क है, नीर मोर इसको बोलते है और यह बहुत अच्छा रहता है पेट के लिए, गर्मियों में आप जरूर से बनाया कीजिए इसको, अड़ किया है मैंने थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा अधरक, एक हरी मिर्ची, थोड़ा सा दही अड़ किया है, पहले मैं आपको यह दिखा दू, यह सबजी हमारी बन क आपको पसंद आएगा, बट यह डाला जाता है, स्ट्रीट फूड की तरह से जब इसको बनाया जाता है, तो यह सबजी हो गए है, डन, धनिया डाल दिया था मैंने इसमें, और यहाँ पर नीर मोर के अंदर मैं आड़ कर रही हूं, भूना हुआ जिंजर का पाउडर, और जो बैगन भाजा है, वो बना रही हूं, मैंने बैटर बना लिया था, इसके अंदर बैगन के जो राउंडल्स हैं, इसको कोट करकर के मस्टर डॉल में मैं फ्राइ कर रही हूं, बिक्यूज वी लव मस्टर डॉल, और या तो आप इसे सिंप्ली इस तरह कोट करके फ्र बैटर बनाना बताया था, बिल्कुल उसी तरह से इसका बैटर बना लिजे, कोट कीजे, फ्राइ कीजे, और इट गिप्स ओसम टेस्ट